बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा से संबंधित दो मुख्य बातों पर यहाँ पर, दो मुख्य मुद्दों पर यहाँ पर हम बात करेंगे अपने इस वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है MAHESH ACADEMY यूट्यूब चैनल पर। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा अपने आप को अपडेटेड रखने के लिए। BPSC TRE exam one to twelfth तक की अगर हम बात करें तो 15 मार्च को जो परीक्षा थी वो रद्द हुई, उसके बाद नई तिथि अभी तक जारी नहीं की गई है, चूँकि इस समय आचार, आदर्श आचार संहिता लगी हुई है। ऐसे में अब कहीं ना कहीं जो संभावनाएं हैं वो आपकी 4 जून में जो लोकसभा चुनाव का परिणाम है उसके आने के बाद ही आपकी परीक्षा कराई जा सकती है। उसमें भी अचानक से परीक्षा होगी नहीं, उस लगेगा समय। तो हमने यहाँ पर एक जो तिथि है वो जून लास्ट और जुलाई हम आपको पहले से भी बताते आए हैं, यहाँ पर आपकी परीक्षाएँ जो है वह संभव हैं। हमने ये भी बताया कि जो अगस्त वाली आपकी टीआरई की परीक्षा है वह प्रभावित हो सकती है, क्योंकि एक के बाद एक तुरंत महीने भर का भी वक्त नहीं रहेगा और दूसरी परीक्षा जो है वह की तिथि जो है वो आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर बीपीएससी जिस तरीके से काम कर रहा है संभव वो भी है। आपने देखा होगा टीआरई 1 और टीआरई 2 में। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें पेपर पैटर्न के बदलाव को लेकर के, तो ऐसा हम ये क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसके पहले लगभग आज के 10 दिन पहले एक वीडियो में हमने आपको जानकारी दी थी कि जो न्यूज़ 18 बिहार के जो संवाददाता हैं उनके द्वारा ये बात बताई जा रही थी कि बीपीएससी से मिली जानकारी के अनुसार नकल को रोकने के लिए कहीं ना कहीं या कुछ और तरीके से जिससे कि जो नकल हो ना पाए, जो नकल माफिया है वो सफल ना हो पाए, जो पेपर का पैटर्न है उसमें भी बदलाव हो सकता है। बदलाव होगा ऐसा बिल्कुल नहीं कहा गया है, यहाँ पर बदलाव हो सकता है, लेकिन इसकी भी जानकारी आपको पहले ही दे दी जाएगी। ज़रूरी नहीं कि आपका पेपर 15 दिन बाद हो, 10 दिन बाद हो और आपको फिर कहा गया कि आपका पेपर का पैटर्न बदल चुका है। ये भी संभव है जो मैं अभी बोल रहा हूँ 10 दिन और 15 दिन, क्योंकि जब हम स्टेट के बात करते हैं, यहाँ पर जो आ, स्टेट का जो टेट का जो क्वालिफाइंग होता है, जब आप नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो कुछ ऐसे सब्जेक्ट थे, जैसे हम कंप्यूटर विषय की बात करें तो केवल 7 दिन पहले ही परीक्षा का पैटर्न जो है वो बदल दिया गया और उसके बाद जो कंप्यूटर साइंस के स्टेट की परीक्षा थी वो होनी थी। तो संभव सब कुछ है, पेपर का पैटर्न भी बदला जा सकता है नकल माफियाओं को रोकने के लिए, या फिर यूँ कहें कि जो नकल हो रही है उस पर लगाम लगाने के लिए। बाकी यहाँ पर परीक्षा की तिथि में अभी समय है, आपको कहीं ना कहीं ये जितना भी आपको टाइम मिल रहा है वो वेस्ट नहीं करना है। कंपटीशन बहुत बढ़ चुका है, तो ऐसे में एक एक चीज़ों को देखते चलें। जब हम GK GS करंट अफेयर्स की बात करते हैं उसका कोई और छोर नहीं होता, आपका जितना ज़्यादा पढ़ ले उतना ही, एक अथाह आप सागर समझिए उसे, तो जितना ज़्यादा आप उससे ज्ञान ले सकते हैं आप लीजिए। बाकी यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करेंगे तो MAHESH ACADEMY एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर आपको पढ़ाई से संबंधित पीडीएफ फाइल्स, नोट्स भी मिल जाएंगे। एक और वीडियो के साथ में मिलेंगे आपसे जल्दी ही।